Hello everyone, this is Rekha Singh. Welcome you all on KR Studies Hub. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि मैंने कहा था 69th bpsc mains के लिए मैं कुछ EXPECTED QUESTIONS दूंगी। ऑल्दो अभी टाइम बहुत कम है क्योंकि जनवरी में आपका मेंस है, 10 15 12 दिन अब आपके बचे हैं, बट कोई नहीं, आप इन क्वेश्चन से टैली कर सकते हैं कि आपने प्रिपरेशन जो है प्रॉपर कर ली है या नहीं की। अगर कोई क्वेश्चन छूट रहा है तो आप उसको पूरा कर लीजिएगा। ओके, आज हम history के क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे। history को एक्सपेक्ट करना बहुत इजी होता है, इसके EXPECTED QUESTIONS को बताना, because pattern कुछ ऐसा ही है BPSC का, आप भी इसको प्रिडिक्ट कर सकते हो। आज शाम को या फिर कल मैं आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस दे दूंगी, उसके बाद polity, history, geography and science and tech के क्वेश्चन। ठीक है, आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे तो आपको पता होगा हमारा जो हिट रेशियो है वो क्वेश्चंस का काफ़ी अच्छा है। काफ़ी क्वेश्चन पिछली बार मैंने क्वाड के बारे में बताया था करंट अफेयर्स में, और क्वाड का क्वेश्चन आया भी था। ठीक है, सिक्सटी सेवेंथ BPSC की मैं बात कर रही हूँ। सो और 69th bpsc को फटाफट से हम history का सेक्शन जो है वो देख लेते हैं। ओके, सबसे पहले ट्राइबल रिवॉल्ट की बात करेंगे हम। ट्राइबल रिवॉल्ट में अगर आप पैटर्न देखोगे तो एक तो संथाल रिवॉल्ट पूछा जाता है, एक बिरसा मुंडा रिवॉल्ट पूछा जाता है। उसके अलावा बिहार के इन जनरल जो ट्राइबल रिवॉल्ट्स हैं वो पूछ लिए जाते हैं किसी साल। तो आप जैसे कि पैटर्न देखोगे सिक्सटी सिक्स्थ में संथाल रिवॉल्ट आया था, संथाल एंड बिरसा दोनों आए थे सिक्सटी सिक्स्थ में। सिक्सटी सेवेंथ BPSC की बात करें तो संथाल आया था, सिक्सटी एट्थ में बिरसा मुंडा रिवॉल्ट आया था। तो इस बार बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि संथाल रिवॉल्ट आएगा। ठीक है, तो आप संथाल को तो बहुत अच्छे से प्रिपेयर करेंगे ही करेंगे। उसके अलावा इन जनरल जितने भी ट्राइबल रिवॉल्ट्स बिहार में हुए हैं, ठीक है, उनके शॉर्ट नोट्स तैयार कर लेंगे। तो tribal revolts in Bihar and Santhal दोनों को आप कवर करेंगे ट्राइबल, because इस बार संथाल के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। उसके अलावा आर्ट एंड आर्किटेक्चर की मैं बात करूं तो आप यहाँ पे देख लीजिए सिक्सटी फिफ्थ में पाल आर्ट आई थी। पाल आर्ट कभी-कभी पूछी जाती है और वैसे ही मधुबनी पेंटिंग भी है। ठीक है, कभी-कभी पाल आर्ट और कभी-कभी मधुबनी पेंटिंग। वैसे पटना कलम और मौर्यन आर्ट को रिपीट किया जाता है। पटना कलम आप देखेंगे सिक्सटी सिक्स में पूछा गया, मौर्यन सिक्सटी सेवेंथ में, फिर पटना कलम सिक्सटी एट्थ में पूछा गया। उसी हिसाब से इस बार बहुत ज्यादा चांसेस है कि मौर्यन आर्ट आएगी। ठीक है, बट आप पाला और जो पाल आर्ट है, ठीक है, उसको और मधुबनी, इन दोनों को भी आप एक बार देख के जाओगे, क्योंकि क्या पता शॉर्ट नोट्स में इसको पूछ लिया जाए, पाल आर्ट और मधुबनी को। मौर्यन तो आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, तो मौर्यन को तो आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे विद डायग्राम्स। ठीक है, डायग्राम्स एक अच्छा इम्पैक्ट डालते हैं, फ्लो चार्ट आप बना सकते हो, ठीक है, उसके अलावा डायग्राम जैसे मॉडर्न पिलर्स आप बना सकते हो, वो आप डालोगे तो आपका आंसर बहुत ज़्यादा अपीलिंग हो जाएगा, राइट। ये आर्ट एंड आर्किटेक्चर की बात हो गई। हिस्ट्री बहुत लिमिटेड पोर्शन जो है पूछा जाता है एग्जाम में, जो आप बहुत आसानी से तैयार कर सकते हो। इन क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ उनको बहुत अच्छे से प्रेजेंटेबल मैनर में आप पहले से तैयार कर लोगे तो at the time of exam आपको लिखने में बहुत सहूलियत रहेगी। बहुत जल्दी से आप ये सेक्शन निपटा के आप अपना करंट अफेयर्स एंड स्टेट्स वाला पोर्शन जो है फिर उसे कर सकते हो। तो ये जो करंट अफेयर के क्वेश्चंस भी हैं बहुत ज़्यादा प्रिडिक्टेबल होते हैं, जो बहुत ज़्यादा बर्निंग न्यूज़ होती है उस साल की वही पूछा जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज की हम बात करें तो सिक्सटी फिफ्थ में आप देखोगे गांधी जी के व्यूज पूछे थे कास्ट एंड रिलीजन पे। ओके, फिर सिक्सटी सिक्स्थ में गांधी जी के व्यूज पूछे थे सत्याग्रह में। देखिए पहले जो है तीन पर्सनैलिटीज इंपॉर्टेंट हुआ करती थी, गांधी, नेहरू एंड टैगोर, इनसे ही साइमल्टेनियसली क्वेश्चंस पूछे जाते थे। बट अभी दूसरी पर्सनैलिटीज को भी थोड़ी जगह दी जा रही है, जैसे सुभाष चंद्र बोस, जेपी नारायण, ठीक है, आ, आ, इस तरह के जो पर्सनैलिटीज हैं वो भी पूछ लिए जा रहे हैं। तो आपको एक चीज कर, जैसे स्वामी सहजानंद सरस्वती भी पूछा गया था। आ, तो बिहार की जितनी भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज हैं जिनका रोल रहा है फ्रीडम मूवमेंट पे स्पेशली, ठीक है, वो आपको प्रिपेयर कर लेने हैं। इमरजेंस ऑफ गांधी पूछा गया था एंड टैगोर के बारे में भी शॉर्ट नोट में पूछा गया था सिक्सटी सेवेंथ BPSC में। टैगोर जी के व्यू पूछे गए थे सोसाइटी एंड कल्चर पे सिक्सटी एट्थ BPSC में। तो इस बार बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि गांधी जी से क्वेश्चन आ सकता है एंड नेहरू जी। नेहरू जी का देखिए लिमिटेड पोर्शन है, क्योंकि नेहरू जी का जो रोल है फ्रीडम मूवमेंट में वो पूछा जाता है। उसके अलावा नेहरू जी की जो फॉरेन पॉलिसी थी वो पूछ ली जाती है। तो ये दो चीज आप प्रिपेयर कर सकते हो बहुत आसानी से। गांधी जी का जो पर्सपेक्टिव है वो थोड़ा बड़ा है, because इनसे काफी चंपारण सत्याग्रह से जुड़े हुए थे, तो उससे अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चंपारण और बिरसा मुंडा रिवॉल्ट, ये दो रिवॉल्ट बहुत, सॉरी रिवॉल्ट ऑफ 1857, ये दो बहुत फेमस हैं और अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो गांधी जी का रोल चंपारण सत्याग्रह में आप तैयार कर सकते हैं। मैं गांधी जी से रिलेटेड क्वेश्चन बता देती हूँ क्योंकि इस बार गांधी जी इंपॉर्टेंट हो रहे हैं इस बार के एग्जाम में। गांधी जी का रोल पूछा जाता है मास मूवमेंट ऑफ बिहार में। उसके अलावा पीजेंट मूवमेंट ऑफ बिहार में गांधी जी का इंटरवेंशन और रोल पूछा जाता है अक्सर। स्वदेशी को लेकर उनके क्या विचार थे ये आप तैयार कर सकते हैं। वर्ण जाति को लेकर, वर्ण जाति सिस्टम जो है उसको लेकर उनके क्या व्यूज थे, अनटचेबिलिटी को लेकर उनके क्या व्यूज थे, ये सारे क्वेश्चन मैंने अपने चैनल पे कवर किए हुए हैं। आप गांधी जी का जो प्लेलिस्ट है, ठीक है, मेंस का जो प्लेलिस्ट है वो चेक कीजिएगा, आपको ये सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे।
गांधी जी का significance social and cultural thought को लेकर पूछा जा सकता है, एजुकेशन पे लेकर पूछा जा सकता है। तो ये सारे क्वेश्चन आप गांधी जी से लेके तैयार करके जाइएगा, because Gandhi ji इस बार इंपॉर्टेंट हो रहे हैं, ठीक है। नेहरू जी से दो तीन क्वेश्चन होते हैं, वो आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए आपको चॉइस मिलती है, आपको बहुत ज्यादा टेंशन लेने की भी जरूरत नहीं है। सिक्स क्वेश्चन आते हैं हिस्ट्री वाले सेक्शन से और आपको और आपको तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। बट अभी जो पैटर्न चेंज हुआ है सिक्सटी नाइन्थ में आप देखेंगे, जो पहला क्वेश्चन है उसमें पाँच शॉर्ट नोट्स देते हैं आपको, जो कि आपको सारे करने होते हैं। तीन शॉर्ट नोट जो हैं वो आठ आठ नंबर के हैं और दो शॉर्ट नोट सात सात नंबर के हैं। उसके अलावा जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें दो आते हैं और करके आता है, तो आपको दोनों में से एक अटेम्प्ट करना होता है, और जो थर्ड पार्ट है उसमें से भी दो क्वेश्चन होते हैं और आपको एक अटेम्प्ट करना होता है। ये वाला जो सेक्शन है इसमें आपको चॉइस नहीं मिलती है, ये पाँच के पाँच आपको शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स पे अगर आपको थोड़ी सी भी जानकारी होगी, अगर आपने हिस्ट्री को थोड़ा भी संजीदगी से पढ़ा होगा तो आप कर लोगे, ठीक है। आठ नंबर का है अगर शॉर्ट नोट तो लगभग आपको रफली सत्तर अस्सी जो वर्ड्स हैं वो लिखने होते हैं, एक पेज भी नहीं लिखना होगा आपको, थ्री फोर्थ पेज जो है वो कवर करना होगा। तो ये वाला सेक्शन आपको पूरा करना होता है, इनमें चॉइस आती है अच्छी खासी, तो वो आप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग फटाफट से। नेशनल मूवमेंट की मैं बात करूँ तो रिवॉल्ट ऑफ 1857 65th BPSC में पूछा गया था, चंपारण पूछा गया था 66th में। देखिए नेशनल मूवमेंट से कुछ ही मूवमेंट इंपॉर्टेंट है, एक तो रिवॉल्ट ऑफ 1857 हो गया, ठीक है, उसके अलावा चंपारण हो गया, उसके अलावा एनसीएम नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हो गया, ओके, तो उसके अलावा क्विट इंडिया मूवमेंट इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछ लिया जाता है, और उसके अलावा सीडीएम, ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं, ये आपको तैयार करने होते हैं। तो आप देखेंगे चंपारण 66 में पूछा गया, क्विट इंडिया 67 में, फिर emergence of Indian national movement, Indian national movement का इमरजेंसी पूछ लिया और उनका रोल पूछ लिया था फ्रीडम स्ट्रगल में उनका क्या रोल था, ये 68 का क्वेश्चन है। तो थोड़ा सा इसको लैंग्वेज बस इसका चेंज कर दिया है, तो आपको बस इंडियन नेशनल मूवमेंट का इमरजेंस कैसे हुआ वो डिस्कस करना था। 69 की मैं बात करूँ तो इस बार रिवॉल्ट ऑफ 1857 के चांसेस बढ़ रहे हैं, चंपारण के चांसेस बढ़ रहे हैं, और उसके अलावा नॉन कोऑपरेशन असहयोग आंदोलन जो था उसके चांसेस बढ़ रहे हैं। तो ये तीनों आप बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, आपका कवर हो जाएगा यहाँ से। उसके अलावा वेस्टर्न एंड टेक्निकल एजुकेशन भी एक टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, ठीक है।
Western and technical education in Bihar during the period of Britishers. तो वेस्टर्न एजुकेशन से uh, ये भी टॉपिक मैंने अपने चैनल पे कवर किया हुआ है, आप चाहो तो देख सकते हो अगर आपको कहीं से नोट्स नहीं मिल रहे हैं तो। सिक्सटी फिफ्थ में पूछा गया था एक क्वेश्चन, वेस्टर्न एंड टेक्निकल दोनों पूछे गए थे सिक्सटी सेवेंथ में, फिर टेक्निकल आया था सिक्सटी एट। आप पैटर्न देख सकते हो, ठीक है। अगर आप सीरियस स्टूडेंट हो तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पी वाई क्यूज को देखो, पैटर्न को समझो कि किस हिसाब से क्वेश्चन पेपर जो है सेट किया जा रहा है, किस क्या पैटर्न है क्वेश्चन के पूछे जाने का। तो टेक्निकल 68 में आया था और 69 की मैं बात करूं तो इस बार दोनों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, western and technical education in Bihar during the British rule. तो इसमें आप शॉर्ट नोट में पूछा जा सकता है, हो सकता है जो पहला टॉपिक है जिसमें पांच शॉर्ट नोट आ रहे हैं उसमें आ जाए, अदरवाइज लॉन्ग फॉर्म में भी ये आ सकता है, ठीक है। तो ये हो गया, इतने क्वेश्चन आपके कवर हो गए। उसके अलावा कुछ और क्वेश्चन है जो आपको कवर करने होंगे। इंडिविजुअल सत्याग्रह आप कवर करोगे, ये इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए, ठीक है। उसके अलावा peasant movements in Bihar, ये भी इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए, शॉर्ट नोट्स में या लॉन्ग फॉर्म में ये आ सकता है, ठीक है। तो रिवॉल्ट ऑफ 1857 को जब आप तैयार करोगे, क्योंकि करना ही है इस बार, इंपॉर्टेंट हो रहा है, कई बार से नहीं पूछा गया है तो इस बार के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। रिवॉल्ट ऑफ 57 जब तैयार करोगे तो कॉजेज, सिग्निफिकेंस, कॉन्सिक्वेंसेस और उसके अलावा most important role of Kunwar Singh, ठीक है। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि अभी पैटर्न चेंज हो गया है, डिफरेंट क्वेश्चंस आ रहे हैं, डिफरेंट पर्सनैलिटीज पूछी जा रही है, तो हम बहुत ज़्यादा पढ़े। बहुत ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में क्या होगा कि आप रिटेन नहीं कर पाओगे, ठीक है। At the time of exam आपको याद नहीं आएगा चीज़ें, तो कम ही पढ़िए क्योंकि इसमें चॉइस आपको मिलती है, छः में से तीन ही क्वेश्चन आपको करने हैं हिस्ट्री में। तो आप जो क्वेश्चंस की टेंडेंसी ज़्यादा है रिपीट होने की, पैटर्न को समझने के बाद आप उन्हीं क्वेश्चन को करके जाइए, आपके तीन क्वेश्चन बहुत अच्छे से हो जाएंगे। एक क्वेश्चन 38 नंबर का होता है, ठीक है। पहला जो सेक्शन है हिस्ट्री वाला वो 114 मार्क्स का होता है, अड़तीस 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 के तीन क्वेश्चन होते हैं, 114 मार्क्स का होता है ये पूरा सेक्शन। तो हिस्ट्री को बहुत अच्छे से तैयार कर लोगे तो लगभग आपसे आपके 114 मार्क्स जो है 140 पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इतना कर लीजिए, दैट इज सफिशिएंट. डिफरेंट चीजें करने की आपको ज्यादा जरूरत नहीं है, मुझे लगता है कि इतने से आपका काम हो जाएगा। करंट अफेयर के क्वेश्चन मैं शाम तक या कल तक डिस्कस कर देती हूँ आपके साथ, फिर आप देख लीजिएगा कि आपने कितना करंट जो है कवर कर लिया है। अगर कोई क्वेश्चन छूट रहा है तो उसे जरूर कर लीजिएगा। उसके अलावा history, polity, economy and geography, science and tech वाला पोर्शन भी मैं आपके साथ कवर कर दूंगी। Thank you so much for watching the video. अगर आपका कोई भी क्वेरी है, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you so much for watching the video.